सो हेलो, मेरा नाम है अभिषेक और स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे प्यारे से खूबसूरत से प्लेटफॉर्म पे जिसका नाम है JR College. यार जैसा कि आपको पता है, इस चैनल के ऊपर हम लोग ने एक नया इलेवंथ और ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के लिए, हमारे बच्चों के लिए हम लोग ने एक नया बैच शुरू किया हुआ है, सही है, जिसमें हम लोग साइंस एंड कॉमर्स सारी चीज़ें आप लोग को पढ़ा रहे हैं। हमारे पास एक बहुत ही बेहतरीन टीचर्स की टीम है जो आप लोग को हर एक सब्जेक्ट लेक्चर बाय लेक्चर अच्छे से पढ़ा रही है, सही है। अगर मैं अपनी बात करूं बच्चों तो मैं आप लोग को बायोलॉजी पढ़ा रहा हूं और 12th Biology में हम लोग ने नौ चैप्टर कंप्लीट कर रखे हैं और लास्ट लेक्चर में हम लोग ने अपना टेंथ चैप्टर शुरू किया हुआ था, that is our human health and disease, सही बात है, ठीक है। सो I know हम लोग थोड़ा सा पीछे चल रहे हैं अपने सिलेबस से, बट कोई बात नहीं। मैंने आप लोगों को पहले भी बताया हुआ है कि इसके आगे के जो चैप्टर्स हैं वो हमारे jrtutorials जो हमारा मेन चैनल है ना बच्चों, उसके ऊपर हम लोग ने कंप्लीट कर रखा है। तो आप लोग वहां पे भी जाके प्लेलिस्ट के अंदर सेक्शन के अंदर देख ले देख सकते हो, वहां पे भी इसके आगे के लेक्चर वीडियोज अवेलेबल हैं, सही है। तो अगर आप अगर आपको पढ़ना है आगे के lecture, lesson number eleven, lesson number twelve, thirteen, fourteen, fifteen, तो ये सब कुछ वहां पे अवेलेबल है। साथ ही साथ हम लोग रिविजन जब लेंगे तो उस टाइम पे भी मैं आप लोगों को सारी चीजें पढ़ाऊंगा एक बार वापस, सही बात है, ठीक है। सो टेंशन लेने की कोई भी जरूरत नहीं, आप लोग के हर एक लेसन कंप्लीट होने वाले हैं आपके एग्जाम होने से पहले पहले, सही बात है, ठीक है, चलेगा। तो लास्ट लेक्चर में हम लोग ने स्टार्ट किया हुआ था हमारा टेंथ लेसन जिसका नाम क्या है, Human Health and Disease, सही है। लास्ट वाला लेक्चर आप लोग ने देखा ही होगा, अगर देखा है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं देखा है तो एक बार देखना जरूर से, ठीक है। थोड़ा सा बड़ा लेक्चर था बट कोई बात नहीं, मैंने उसके अंदर बहुत सारी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें समझाई थी। इम्यूनिटी क्या होता है, हमारा Human Health क्या होता है, ठीक है, इसके बहुत सारे फैक्टर्स हैं, वो सब कुछ मैंने आप लोग को लास्ट वाले लेक्चर में एक्सप्लेन किया हुआ था, सही है। आज हम लोग क्या करेंगे बच्चों, आज हम लोग सारे के सारे Disease को पढ़ने वाले हैं। सारे तो नहीं पॉसिबल है, पर जितने Disease हो सकते हैं उतना पॉसिबल आज हम लोग इस लेक्चर के अंदर करेंगे, ठीक है। हम लोग थोड़ा सा फास्ट जाने वाले हैं, सही बात है। और मैंने ऑलरेडी चीजें यहाँ पर लिख के लाई हुई है। एक बच्चे ने मुझे कमेंट किया था, मुझे मैसेज किया था Instagram पे कि सर आप जैसे पढ़ाते हो, मैं कैसे पढ़ाता हूँ तुम लोग को, कि मैं सिर्फ टॉपिक का नाम डाल देता हूँ, सही है, और फिर लेक्चर के टाइम पे ही सब लिख लिख कर लिख लिख कर बताने लगता हूँ, सही बात है, ऐसे मैं पढ़ाता हूँ ना तुम लोगों को, तुम लोगों ने नोटिस किया होगा। लेकिन इन चीजों में ना टाइम बहुत लग जाता है, ठीक है। मेरे को भी ऐसा लगता है कि जब मैं ऐसे पढ़ा रहा हूँ तो थोड़ा सा टाइम ज्यादा लग जाता है, इसलिए मेरे लेक्चर वीडियो थोड़े लंबे हो जाते हैं, सही है। तो एक बच्चे ने मुझे सजेशन दिया था कि सर आप एक काम कर सकते हो कि आप पहले से ही ना बोर्ड पे चीजें प्रिपेयर कर सकते हो, या फिर कुछ लिख लिख के लाओगे जिसकी वजह से आपका लेक्चर का लेंथ कम हो जाएगा और आप ज्यादा चीजें कवर कर पाओगे, समझ में आई बात, ठीक है। सो उसे भी मैंने एज अ फीडबैक लिया और मैंने यहाँ पे कुछ चीजें लिख कर लाई है, तो उसी के हिसाब से हम लोग आज चलने वाले हैं, सही बात है। अगर आप लोग ने मेरे Instagram पे ज्वाइन नहीं किया है, अगर आप लोग को कुछ फीडबैक देना है, अगर आप लोग को मुझसे बातें करनी है तो आ सकते हो मेरे Instagram पे, वहां पे मुझसे बातें कर सकते हो, ज्वाइन कर सकते हो यहाँ पे, सही बात है। और एक और चीज कि अगर आप लोग ने हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया है तो इस एप्लीकेशन को भी अपने फोन में जरूर से डाउनलोड कर लेना, सही है। फोन डाउनलोड करके इसको रजिस्टर करके रखना, इसके ऊपर मैं आप लोग को क्वेश्चन पेपर प्रोवाइड करूंगा, नोट्स आप लोग को मिले ही होंगे, सही है। तो वो सारी चीजें आप लोग वहां पे डाउनलोड करके रखेंगे, आप लोग को सारी चीजें वहां पे मिलेगी, क्वेश्चन पेपर मिलेंगे प्रैक्टिस करने के लिए, जिससे आपका एग्जामिनेशन में मार्क्स बढ़ने के चांसेस बहुत ज्यादा है। मैंने स्ट्रैटेजी वीडियो भी डाली हुई है, सही है, तो उसे भी जरा सा देख लेना, और अगर आप लोग क्वेश्चन आंसर्स के भी वीडियो चाहिए तो वो मुझे बता देना कमेंट सेक्शन पे या फिर Instagram पे आके बता देना। सही बात है, ठीक है। तो चलो चालू करते हैं बच्चों इस लेक्चर को। सही है, this is the lecture number two of the tenth lesson, जिसका नाम क्या है, Human Health and Disease. सही बात है, ठीक है, चलो चालू करते हैं। देखो लास्ट वाले लेक्चर में एक टॉपिक बच गया था बच्चों, जो मुझे लास्ट वाले ही लेक्चर में पढ़ा देना चाहिए था, पर ये टॉपिक रह गया वहां पे, तो मैं इसे अभी पढ़ा रहा हूँ। छोटा सा ही टॉपिक है, दो मिनट लगेगा, पर समझ लो कि क्या होता है। जिसका नाम क्या है, देखो इरिथ्रोब्लास्टोसिस और आपका फोर्टालिस। इरिथ्रोब्लास्टोसिस फोर्टालिस क्या होता है ये मुझे आप लोगों को थोड़ा सा समझाना है। देखो लास्ट वाले लेक्चर में मैंने आप लोग को बच्चों ब्लड ग्रुप पढ़ाया था। ब्लड ग्रुप क्या होता है, ठीक है, मैंने आपको बताया था कि जि, बहुत जितने भी ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनके आरबीसीज के ऊपर एंटीजन्स लगे हुए होते हैं। अब दो प्रकार के एंटीजन है, एक एंटीजन ए और एक एंटीजन बी। सही बात है, जिसके पास भी एंटीजन ए प्रेजेंट होगा उसका ब्लड ग्रुप ए है, जिसके पास भी एंटीजन बी प्रेजेंट होगा उसका ब्लड ग्रुप बी है। सही है, जिसके पास दोनों एंटीजन प्रेजेंट होंगे, जिसके आरबीसी के ऊपर दोनों एंटीजन प्रेजेंट होंगे ए और बी, उसका ब्लड ग्रुप क्या हो जाएगा, ए बी। और जिसके आरबीसी के ऊपर कोई भी एंटीजन ही नहीं प्रेजेंट होगा उसे हम लोग क्या बोलते हैं, उसका ब्लड ग्रुप ओ हो जाता है। सही है। फिर मैंने आप लोगों को आरएच फैक्टर बताया था। आरएच फैक्टर मतलब क्या कि एक एडिशनल एंटीजन प्रेजेंट होता है आपके आरबीसी के ऊपर, एडिशनल एंटीजन है। किसी किसी के अंदर वो प्रेजेंट हो भी सकता है, किसी किसी के अंदर वो प्रेजेंट नहीं भी हो सकता है। और ऐसा देखा गया है कि जिन ऑर्गेनिजम्स के, के अंदर वो एक्स्ट्रा एंटीजन प्रेजेंट होता है उनको थोड़ा सा ज्यादा हम लोग कह सकते हैं थोड़ा सा ज्यादा एडवांटेज मिलता है कोई भी डिजीज से लड़ने के लिए। सही बात है, ठीक है। सो वो एंटीजन था आरएच फैक्टर। अब मैंने आपको बताया था कि जिसके पास भी आरएच फैक्टर प्रेजेंट होगा उसके ब्लड ग्रुप में हम लोग पॉजिटिव लिख देते हैं, और जिसके पास भी आरएच फैक्टर नहीं होगा हम लोग वहां पे नेगेटिव लिख देते हैं। तो अगर आपके पास बी एंटीजन है और आपके पास आरएच फैक्टर भी प्रेजेंट है तो मैं कहूंगा कि आपका जो ब्लड ग्रुप है वो क्या है, बी पॉजिटिव। सही है। अगर आपका ब्लड ग्रुप मान लो आपके ब्लड आरबीसी के ऊपर एंटीजन प्रेजेंट है ए, सही है, और आपके पास कोई भी आरएच फैक्टर प्रेजेंट नहीं है, तो मैं क्या कहूंगा, आपका जो ब्लड ग्रुप है वो क्या है, ए नेगेटिव। समझ में आई बात, ठीक है। सो ऐसे मैंने आप लोगों को ब्लड ग्रुप समझाया था लास्ट वाले लेक्चर में। अब एक उसी से बीमारी आती है बच्चों, उसी से एक बीमारी है जिसका नाम क्या है बच्चों, एरिथ्रोब्लास्टोसिस that is फोर्टालिस। अब इसका क्या मतलब है, देखो ये बीमारी जनरली हम लोग को देखने मिलती है एक प्रेग्नेंट फीमेल में, ठीक है। एक प्रेग्नेंट फीमेल है, एक प्रेग्नेंट फीमेल है जिसका जो ब्लड ग्रुप है ना बच्चों वो नेगेटिव है। वो कैसा है, नेगेटिव है। नेगेटिव समझ रहे हो ना, मतलब इस फीमेल के पास कोई भी आरएच फैक्टर प्रेजेंट नहीं है, सही है। पर इसके इसका जो फीटस है, फीटस मतलब क्या, इसके एम्ब्रियो में, इसके एम्ब्रियो में बच्चों जो बेबी है, बेबी समझ लो, it is a pregnant female, तो इसके इसके एम्ब्रियो में बेबी होगा। इसका जो बेबी है बच्चों, इसके बेबी का जो ब्लड ग्रुप है बच्चों वो पॉजिटिव है, समझ रहे हो, वो ब्लड ग्रुप कैसा है, पॉजिटिव है। ऐसी कंडीशन बनी हुई है, फादर से आया होगा पॉजिटिव वाला जीन, जिसकी वजह से क्या हुआ कि इस बेबी का जो ब्लड ग्रुप है वो पॉजिटिव है, पर इसकी मम्मी जो है, जो प्रेग्नेंट फीमेल है, उसका ब्लड ग्रुप क्या है, नेगेटिव है। अब इस कंडीशन में क्या होगा, इस कंडीशन में मैंने आप लोगों को एक चीज बताई थी लास्ट वाले लेक्चर में, अगर आप लोगों ने देखी है तो बहुत अच्छी बात है। देखो लास्ट वाला लेक्चर देखना है, जरूरी है, सही है। तो मैंने आप लोगों को वहां पे बताया था कि अगर आपकी बॉडी के अंदर कोई दूसरा एंटीजन आ जाता है तो वो आपकी बॉडी को क्या लगता है कि भैया ये कोई वायरस आ गया, बैक्टीरिया आ गया, तो आपकी बॉडी के अंदर जितने भी आपका जो इम्यून सिस्टम है वो एक्टिव हो जाता है और वो उसके ऊपर लड़ना शुरू कर देता है, सही बात है। तो अब आप लोग एक बात देखो, अगर मान लो इस बेबी का जो ब्लड है वो गलती से भी इस फीमेल के बॉडी में चला गया, अगर गलती से, वैसे मिक्स तो होता नहीं है, पर अगर गलती से भी इसका जो ब्लड ग्रुप है वो इस फीमेल के बॉडी के अंदर चला गया, तो इस कंडीशन में क्या होगा, इस, इस देखो इसका क्या है, नेगेटिव वाला है, मतलब इसके पास आरएच फैक्टर नहीं है। अब इस फीमेल के बॉडी के लिए ये आरएच फैक्टर वाला एंटीजन एक नया एंटीजन होगा और इसके बॉडी को लगेगा, फीमेल के बॉडी को लगेगा कि यार ये कोई बाहर से सेल आ गया है, तो इसका बॉडी क्या करेगा, उस एंटीजन को मारने की कोशिश करेगा, समझ रहे हो, उस एंटीजन को क्या करना चाहेगा, मारने की कोशिश करेगा। तो ऐसे कंडीशन में, ऐसे कंडीशन में अगर किसी फीमेल को नहीं पता हो, देखो लैक ऑफ नॉलेज का खेल है, अगर इस फीमेल को नहीं पता है कि मेरे बेबी का ब्लड ग्रुप पॉजिटिव है और मेरा ब्लड ग्रुप नेगेटिव है, तो उस कंडीशन में, समझ रहे हो, उस कंडीशन में इस बेबी की डेथ हो सकती है, समझ में आई बात, ठीक है। उस कंडीशन में इस बेबी की बच्चों डेथ भी हो सकती है। और अगर पता है तो चलो डॉक्टर्स कुछ मेडिसिन के द्वारा बेबी को बचाया जा सकता है, पर अगर लैक ऑफ नॉलेज है, नहीं पता है फीमेल को और कि उसके बच्चे का ब्लड ग्रुप पॉजिटिव है, इसका ब्लड ग्रुप नेगेटिव है, तो उस कंडीशन में इस बेबी की डेथ भी हो सकती है, समझ में आ रही बात, ठीक है। तो इस यही एक बीमारी है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, एरिथ्रोब्लास्टोसिस फोटालिस। क्लियर है, समझ में आ गया? तो ये एक छोटी सी इंफॉर्मेशन थी, छोटा सा एक था जो मुझे लास्ट वाले लेक्चर में बता देना चाहिए था, क्योंकि ये उससे ज्यादा कनेक्टेड है। लास्ट वाले लेक्चर में मैंने आप लोगों को ब्लड ग्रुप पढ़ाया था ना, ब्लड ग्रुप, आरएच फैक्टर, तो ये उससे कनेक्टेड है। क्लियर है, समझ में आ गया, समझ में आ गया, ठीक है। तो चलो चलते हैं आज अपने मेन टॉपिक को स्टार्ट करते हैं, यानी कि डिजीज को स्टार्ट करते हैं। अब देखो डिजीज का मतलब मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बताया हुआ था लास्ट के कुछ लेक्चर्स में। लास्ट वाले लेक्चर में मैंने आपको बताया था बच्चों, जो डिजीज है वो दो वर्ड से मिलकर बना हुआ है, एक है डिस और एक है ईज। ईज का मतलब होता है, हम लोग कह सकते हैं कंफर्टेबल। तो डिस का मतलब क्या है, आप इनकंफर्टेबल हो रहे हो, आप अपनी बॉडी, आपकी जो बॉडी है वो कंफर्टेबल नहीं है, अगर वो नॉर्मल परफॉर्म नहीं कर पा रही है किसी भी कंडीशन द्वारा, तो हम क्या कहेंगे, इट इज अ डिजीज। सही बात है, ठीक है। तो देखो इसका डेफिनेशन क्या कहता है, इसका डेफिनेशन भी यही कहता है, it is a condition of disturb और डीरेंज, ठीक है। क्या डीरेंज मतलब क्या, खराब काम करना, सही बात है। तो it is a condition of disturb, disturb मतलब क्या, आपकी बॉडी क्या हो चुकी है, डिस्टर्ब हो चुकी है पूरी तरीके से, अच्छे से फंक्शन नहीं कर पा रही है, और डीरेंज फंक्शनिंग ऑफ ऑर्गन, ठीक है, आपके बॉडी में जो ऑर्गन्स है वो अच्छे से काम नहीं कर रहे हैं, या फिर पूरा का पूरा ऑर्गन सिस्टम अच्छे से काम नहीं कर रहा है, अगर इनके फंक्शनिंग में कोई भी प्रॉब्लम आती है, अगर आपकी बॉडी को कोई भी डिस्कम्फर्ट होता है बच्चों, तो इस कंडीशन को हम लोग क्या कहेंगे, इट इज अ डिजीज। सही बात है। तो देखो डिजीज का मतलब आप लोग को पता ही है, मैं सिर्फ आप लोग को ये डेफिनेशन बताना चाहता था। So it is a definition. अगर आप लोग के एग्जाम में डेफिनेशन, ठीक है, कभी भी आ जाए तो ये लिख सकते हो आप, ठीक है, ये लिख सकते हो। क्या है definition? It is a condition of disturb और derange functioning of organ and organ system, या फिर ऑर्गन और ऑर्गन सिस्टम, ठीक है। आपकी बॉडी के अंदर कोई भी चीज अच्छे से फंक्शन नहीं कर रही है, अगर वो डिस्टर्ब हो चुकी है तो मैं कह सकता हूं कि आपके बॉडी के अंदर क्या है इस समय, डिजीज है। क्लियर है, समझ में आ रही है बात? ठीक है, ये समझ में आ गया। अब आपके जो डिजीज है ना बच्चों, उसके कुछ टाइप्स हैं। देखो यहां से मैंने वो भी लिख कर लाया है। आपकी जो डिजीज है बच्चों वो टोटल दो पार्ट में डिवाइड होती है। एक है बच्चों कोनेंजेनिटल डिजीज, ठीक है, एक है बच्चों कोनेंजेनिटल डिजीज। अब इसका मतलब क्या है? ये वो डिजीज है बच्चों जिनके साथ आप बॉर्न होते हो, जिसके साथ आप पैदा होते हो, समझ रहे हो, जो आपके साथ बर्थ से है, बाय बर्थ, समझ रहे हो। अब ये कौन सी डिजीज होती है जो हमारे पास बर्थ से होती है? जैसे कोई भी जेनेटिक डिसऑर्डर होता है, जैसे हम लोग ने पढ़ा है ना Down syndrome, Turner syndrome, Klinefelter syndrome, तो ये सारे क्या है, जेनेटिक डिसऑर्डर है। ये सारे के सारे डिसऑर्डर हमारे पास बर्थ से रहते हैं क्योंकि हमें जीन ही खराब मिला है, ऐसा हम लोग कह सकते हैं ना, ठीक है। तो ऐसे डिजीज को हम लोग क्या बोलते हैं, कॉन्जेनिटल डिजीज, ठीक है। ऐसे डिजीज को हम लोग क्या बोलते हैं, it is a congenital disease. इस चैप्टर में हम लोग इन डिजीज की बात नहीं करने वाले हैं क्योंकि इसकी बात हम लोग ने ऑलरेडी आई गेस हमारे थर्ड वाले लेक्चर में कर दिया था, थर्ड वाले लेसन में कर दिया था, सही है। लाइनफेल्टर सिंड्रोम, ये सारे सिंड्रोम विंड्रोम की बातें हम लोग ने हमारे थर्ड वाले लेसन में की हुई है, तो इनकी बात हम लोग यहाँ पे नहीं करने वाले। मैं सिर्फ आप लोग को टाइप्स बता रहा हूं। दूसरा टाइप है बच्चों एक्वायर्ड, दूसरा टाइप है acquired disease. Now what is mean by acquired disease? ऐसी बीमारियां जो हम अपने जिंदगी के टाइम पे, जब हम लोग अपनी नॉर्मल लाइफ जी रहे हैं ना, उस टाइम पर एक्वायर करते हैं, समझ रहे हो। जब हम अपनी नॉर्मल लाइफ के टाइम पे कोई डिजीज को एक्वायर कर रहे हैं तो उसे हम लोग क्या कहेंगे, इट इज एक्वायर्ड डिजीज. समझ में आ रही है बात, ठीक है। So it is acquired disease. अब एक्वायर्ड डिजीज बच्चों दो प्रकार की है। एक ऐसी डिजीज जो फैल सकती है, जैसे मान लो कॉमन कोल्ड हो गया, टीबी हो गया, ट्यूबरकुलोसिस हो गया, ठीक है। ऐसी बीमारियां जो अगर आप आसपास बैठोगे तो आपको भी हो सकती है अगर सामने वाले पर्सन को है। जैसे हम लोग बोलते हैं ना, खांसी हो जाती है, सर्दी हो जाती है, मेरे पास मत आ भाई, मेरे को सर्दी हुई है, तेरे को भी हो सकती है, समझ रहे हो। तो ऐसी भी बीमारियां हैं और कुछ ऐसी भी बीमारियां हैं बच्चों जो आसपास बैठने से फैलती नहीं है, ऐसी भी बीमारियां देखने के लिए मिलती है, जैसे कैंसर। कैंसर के पेशेंट के साथ अगर आप बैठोगे तो ऐसा नहीं है कि आपको भी कैंसर हो जाएगा, समझ रहे हो, ठीक है। तो there are two types of disease. एक को हम लोग कहते हैं कम्युनिकेबल, कम्युनिकेबल मतलब क्या, जो फैल सकती है, या फिर इसी को हम लोग बच्चों इन्फेक्शियस डिजीज कहते हैं। कम्युनिकेबल या फिर इन्फेक्शियस मतलब ऐसी डिजीज जिसके वजह से इन्फेक्शन हो सकता है, जो एक जगह से दूसरी जगह काफी आसानी से ट्रेवल कर सकती है। समझ में आई बात, ठीक है। इसको हम लोग ड्रॉपलेट सिस्टम भी कहते हैं, हम लोग ड्रॉपलेट इन्फेक्शन भी कह सकते हैं इसको, ड्रॉपलेट इन्फेक्शन, या फिर और भी बहुत सारे टाइप्स होते हैं, और भी बहुत सारे इन्फेक्शियस डिजीज होती है, पर ड्रॉपलेट इन्फेक्शन बहुत ही ज्यादा कॉमन है। जैसे मान लो आपको सर्दी हुई है और आपने छींका जोर से, ठीक है, हमेशा ऐसा कहा जाता है ना कि जब भी आप छींक आ रही है तो आपको हैंकरचीफ लगानी चाहिए, या फिर ऐसे कुछ आपका हाथ रख लेना चाहिए छींकते समय, या फिर खांसी आ रही है <coughs> ऐसे खांसना चाहिए। बहुत सारे लोग आपने देखे होंगे जो सीधा ही छींक देते, सीधा ही खांस देते। अब इस कंडीशन में क्या होती है, जब आप छींकते हो तो उस कंडीशन में आपके बॉडी से कुछ ड्रॉपलेट्स निकलते हैं, सही है, कुछ ड्रॉपलेट्स निकलते हैं और वो कुछ समय के लिए उस एयर में फैल जाते हैं, सही है। अब अगर आपके आसपास कोई भी बंदा उस एयर को इनहेल करेगा तो उस ड्रॉपलेट में वो वायरसेस हैं, वो बैक्टीरियाज है, वो पैथोजन है, पैथोजन कह लो, सही है, तो वो पैथोजन उस सामने वाले पर्सन के बॉडी के अंदर भी चली जाएंगी, जिसके वजह से उस पर्सन को भी ये सेम बीमारी हो जाएगी, सही है। तो मैं कह सकता हूं कि ये कम्युनिकेबल डिजीज है, मतलब एक पर्सन बैठा था और उसने क्या कर दिया, दूसरे पर्सन को बीमारी दे दी, सही बात है। So it is a communicable disease and ये एक तरीका है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, ड्रॉपलेट इन्फेक्शन, सही है। ज्यादातर जितने भी पैथोजेंस हैं वो इसी तरीके से ट्रेवल होते हैं, सही बात है, ठीक है। और एक है बच्चों नॉन कम्युनिकेबल डिजीज, जो मैंने आप लोगों को बताया, जो आसपास बैठने से नहीं फैलती, आप उसके बाजू में बैठे तो आपको नहीं फैलेगी, वो बंदा छींकेगा खांसेगा तो आप लोगों को नहीं कैंसर हो जाएगा, समझ रहे हो, ठीक है। तो इसमें एग्जांपल आप लिख सकते हो कैंसर, समझ रहे हो, इसमें एड्स का एग्जांपल भी लिख सकते हो, एड्स भी ऐसा नहीं फैलता, समझ में आई बात, ठीक है। सो आई होप आप लोग को टाइप समझ में आ गया डिजीज का। डिजीज के दो प्रकार हैं, एक आपका कॉन्जेनिटल, कॉन्जेनिटल मतलब क्या, कॉन्जेनिटल बच्चों वो डिजीज है जिसे हम लोग बाय बर्थ, जिसके साथ हम लोग पैदा होते हैं, जो हमको बाय बर्थ मिली हुई है, ऐसी डिजीज को हम लोग कॉन्जेनिटल बोलते हैं, सही बात है। जैसे हम लोग ने बात की ना अपना जो क्रोमोल डबल जेनेटिक डिजीज होती है, जेनेटिक डिसऑर्डर होते हैं, वो सारे के सारे कॉन्जेनिटल में आएंगे, सही है। जैसे down filter syndrome, line Klinefelter syndrome, ठीक है, डाउन सिंड्रोम, ये सारी सारी किसके अंदर आएंगी, कॉन्जेनिटल के अंदर आएंगी। फिर मैंने आपको बताया दूसरा है एक्वायर्ड। एक्वायर्ड मतलब क्या, जो हम अपने नॉर्मल जिंदगी के टाइम पे अक्वायर करते हैं, जो हम कहीं से लेते हैं, जो हमारे अंदर पहले से नहीं होती पर वो कहीं से हमारे बॉडी के अंदर आ जाती है, that is nothing but our acquired disease. अब एक्वायर्ड डिजीज दो प्रकार की है, एक कम्युनिकेबल, एक नॉन कम्युनिकेबल। जो आसपास बैठने से फैल रही है वो कम्युनिकेबल, जो फैल नहीं पा रही है वो नॉन कम्युनिकेबल। बात समझ में आई, ठीक है। अब मैं आप लोगों को बच्चों डिजीज के चार्ट दिखाता हूं, कौन कौन से डिजीज हम लोग को इस लेसन में पढ़ने हैं, किसके किसके बारे में जानकारी लेनी है, वो सब मैं आप लोग को अभी दिखाता हूं, सही है। चलो आजा भाई, हाँ, तो इतने डिजीज को हम लोग को बच्चों इस लेसन के अंदर पढ़ना है, जो मैंने यहाँ पे कैटेगराइज कर दिया है ऑलरेडी, देखा, ठीक है। मैंने आप लोगों को लेक्चर में स्टार्टिंग बताया था ना कि मैं लिख लिख कर लाया हूं चीजें, जैसा मेरे को एक बच्चे ने बताया था कि सर आप लिख लिख कर लाया करो, जिसकी वजह से आपका टाइम कम लगेगा, सही है। तो मैंने यहाँ पे चीजें लिख लिख कर लाई है, सही है। अब देखो ये सारे कॉमन डिजीज हम लोग को पढ़ने हैं, कौन कौन से हैं। सबसे पहला है मलेरिया। मलेरिया का नाम आप लोगों ने सुना ही होगा, सही है, मलेरिया। उसके बाद है बच्चों आपका एमियोबायोसिस, ठीक है। ये जो दोनों बीमारी है बच्चों, ये एक प्रोटोजोअन डिसऑर्डर है, मतलब ये प्रोटोजोआ की वजह से होता है, it is a protozoan disorder, सही है। तो कुछ प्रोटोजोआ है, उनकी वजह से क्या होगा, ये बीमारी हमें देखने के लिए मिलती है। मलेरिया आप लोगों को पता ही है, सही है, पढ़ाऊंगा मैं अभी आप लोग को, ठीक है। हम लोग बोलते हैं ना मच्छर काट लेता है, मलेरिया हो जाता है, काफी कॉमन डिसऑर्डर है, काफी कॉमन Disease है, सही बात है, बहुत सारे लोग को हो जाती है, मेरे को भी हुआ था एक बार बचपन में, सही है, याद है मेरे को अभी, सही है, ठीक है। उसके बाद है एमियोबियोसिस, ये भी बीमारी है, बताऊंगा मैं आप लोग को, इसमें बहुत बेकार सीन हो जाता है इंसान के साथ। उसके बाद दो हेलमिंथिक Disease है। हेलमिंथिक Disease मतलब क्या, जो हेलमिंथिस से होती है। अब देखो, अगर आप लोग ने इलेवेंथ स्टैंडर्ड में या फिर टेंथ स्टैंडर्ड में मेरे साथ या फिर किसी भी टीचर के साथ एनिमल किंगडम पढ़ा होगा, ठीक है, किंगडम एनिमेलिया भी कहते हैं उसे प्यार से, या फिर एनिमल क्लासिफिकेशन भी कहते हैं, उसमें बच्चों आप लोग ने दो फाइलम पढ़ी थी, एक प्लेटी हेलमिंथिस याद होगा और एक एस्कल हेलमिंथिस, सही है। तो नाम देखो कैसा है इसका, प्लेटी हेलमिंथिस और एक था एस्कल हेलमिंथीस, समझ रहे हो। तो दोनों के नाम पे क्या है, हेलमिंथीस। हेलमिंथीस का मतलब होता है बच्चों वॉर्म, बहुत ही बेकार वॉर्म, मैंने आप लोगों को पढ़ाया था ना, ठीक है। तो ये इन वॉर्म से, एस्कल हेलमिंथिस और प्लेटी हेलमिंथिस, अगर इन ग्रुप्स के वॉर्म से, इन ग्रुप के कीड़ों से अगर आपको कोई बीमारी होती है तो वो हेलमिंथिक डिसऑर्डर है, हेलमिंथिक बीमारी है, सही बात है। अब इसमें भी हम लोग को दो चीजें पढ़नी है, एक आपका एस्कैरियासिस, ठीक है, एस्कैरियासिस होता है एस्कल हेलमिंथिस के एक मेंबर से, जिसको हम लोग एस्कैरिस कहते हैं, एस्कैरिस नाम का एक मेंबर होता है बच्चों, जो एस, एस्कल हेलमिंथिस का मेंबर है, सही है। उससे हमको एक बीमारी होती है बच्चों जिसको हम लोग कहते हैं एस्कैरियासिस, सही है। और एक है बच्चों एलिफेंटियासिस, ठीक है। एलिफेंटियासिस अब नाम से सुन रहा होगा भैया ये एलिफेंट में होनी चाहिए, ऐसा नहीं है, ये हमारे अंदर भी होती है। आप लोग ने सुना होगा हाथी पांव, हाथी पांव सुना होगा ना, जो पैर बड़े बड़े हो जाते हैं, जिसका पैर जो लोअर साइड है, पैर एकदम बड़े बड़े हो जाते हैं, बहुत ही सूज जाता है हम लोग कह सकते हैं, सही है। तो उस बीमारी को हम लोग कहते हैं it is a elephantiasis. Wuchereria नाम के एक हेलमिंथिस की वजह से होता है वो, पढ़ाऊंगा मैं तुम लोग को आगे, टेंशन मत लो, ठीक है। उसके बाद ये अपना हेलमिंथिक है। उसके बाद अपने को दो बच्चों बैक्टीरियल पढ़ने हैं। बैक्टीरियल मतलब क्या, कुछ बैक्टीरियाज की वजह से कॉज हो रहा होगा वो, कुछ बैक्टीरियाज की वजह से। कौन कौन से बैक्टीरिया है, कौन कौन से बीमारियां हैं, सॉरी। एक है आपको टाइफॉइड पढ़ना है, टाइफॉइड भी कॉमन है, काफी ज्यादा आप लोग ने देखा होगा अपने आसपास में, दोस्त लोग बोलते हैं भैया मेरे को आज टाइफॉइड हो गया है मैडम, मैं आज मैं स्कूल में नहीं आ पाऊंगा, ऐसा कहते होंगे ना, सही है। तो टाइफॉइड के बारे में भी सुनना है। और हम लोग को पढ़ना है बच्चों निमोनिया के बारे में। निमोनिया क्या होता है, निमोनिया भी बहुत ही लीथल बीमारी है, सही है। तो ये सारी चीजें हम लोग को पढ़नी है आपके बैक्टीरियल के अंदर। उसके बाद एक फंगल डिसऑर्डर है जिसे हम लोग कहते हैं रिंग वॉर्म। ये तो आप लोगों ने सुना ही होगा, रिंग वॉर्म, ठीक है। वो आता था ना, ऐड आता था बचपन में कि बंदर लोग, बंदर होते हैं ऐसे खुजली करते रहते थे, फिर वो बोलते थे ये मजबूर है पर आप नहीं, बीटेक्स लगाओ खुजली भगाओ, सही बात है, ठीक है। तो ऐसा कुछ ऐड आता था। तो it is a fungal disease जो कि रिंग वॉर्म को क्योर करने के लिए थी वो रिंग, वो आपकी।
बीटेक्स, सही है। तो अभी इतना समझ में आ रही है बात, इतनी बातें समझ में आ रही है। चलो फंगल में सिर्फ एक ही डिजीज पढ़ना है। उसके बाद बच्चों वायरल, वायरल मतलब क्या, जो वायरसेस से होती है ऐसी बीमारियां जो हमें वायरस से देखने के लिए मिलती है। दो पढ़ना है हम लोग को, एक आपका कॉमन कोल्ड जो आप लोग को हो जाता है, जो मुझे अभी है, ठीक है, सर्दी है मुझे थोड़ी सी, ठीक है, ठीक हो गया हूं मैं थोड़ा वैसे, पर कॉमन कोल्ड जो कि बहुत ही ज्यादा कॉमन है, सबको होता रहता है। और एक है आपका एड्स, सही है, एड्स पढ़ना है। और लास्ट हम लोग को पढ़ना है बच्चों कैंसर। अब कैंसर किससे होती है? कैंसर का कोई भी पैथोजन नहीं है इस दुनिया में अभी तक, तो हम लोग ऐसा कह सकते हैं कि ज्यादातर कोई पैथोजन हम लोग को देखने के लिए नहीं मिलता, ये हमारे ही सेल्स की वजह से होती है। हमारे ही कुछ सेल्स होते हैं जो बागी हो जाते हैं, जो गद्दारी करने लगते हैं हमारे साथ, समझ रहे हो, ठीक है। तो ऐसा कुछ होता है कैंसर के अंदर, पढ़ाऊंगा मैं तुम लोगों को, टेंशन मत लो, ठीक है। सो इतनी बीमारियों को हम लोग को पढ़ना है, इसे एक बार स्क्रीनशॉट ले लो और अपने बुक में जरा लिख लो, ठीक है, कि इतनी बीमारियों के बारे में हमें इस लेसन के अंदर पढ़ना है। लिख लो, ले लिया, चलो अब आगे बढ़ते हैं। इतना समझ में आ गया। तो मलेरिया, मलेरिया हम लोग स्टार्ट करेंगे मलेरिया से, फिर एमीबियासिस करेंगे, उसके बाद ascaris, elephantiasis, typhoid, pneumonia, ringworm, common cold, AIDS और कैंसर। आज इस लेक्चर में जितनी चीजें हो सकती हैं, जितना पॉसिबल है उतने बीमारियों को मैं खत्म करने की कोशिश करूंगा, सही है। थोड़ा सा फास्ट जाएगा। देखो बहुत सारे सिम्ट, जो सिम्टम्स होंगे, जो प्रिकॉशंस होंगे, जो आप लोग खुद से रीड करके समझ सकते हो, मैं वो चीजें नहीं बताऊंगा अभी से, मैं आप लोगों को बता देता हूं। कुछ चीजें हैं जो आप लोग खुद रीड करोगे, टेक्स्ट बुक रीड करोगे, आपको समझ में आ जाएगा, सही है। तो लेक्चर को ज्यादा नहीं बड़ा करेंगे अपन, छोटा ही लेक्चर रखेंगे, सही बात है, ठीक है, ताकि हम लोग ज्यादा से ज्यादा चीजें कर सके, इसीलिए मैं सब लिख कर भी लाया हूँ, सही बात है, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्या है? सबसे पहला है बच्चों प्रोटोजोअन डिजीज में सबसे पहली चीज पढ़नी है हम लोग को मलेरिया, ठीक है। अब मलेरिया के बारे में पढ़ते हैं। मलेरिया बच्चों, आप लोग ने सुना होगा कि मलेरिया जो है बच्चों वो एक मच्छर के काटने से हो जाती है। हम लोग बोलते हैं ना कि यार इसको बहुत मच्छर काट रहे हैं, इसको मलेरिया हो सकता है। एक्चुअल में मच्छर कोई हमारा पैथोजन नहीं है, मच्छर मलेरिया कॉज नहीं करता। मच्छर के गट में, या फिर हम लोग कह सकते हैं मच्छर के सलाइवरी ग्लैंड में एक प्रोटोजोआ होता है जो हमको क्या करता है, मलेरिया कॉज करता है। तो मच्छर उसके लिए सिर्फ होस्ट है, होस्ट समझते हो ना, जिसमें वो सिर्फ घर बना के रह रहा है अपना, समझ रहे हो। तो मच्छर उसके लिए सिर्फ क्या है, होस्ट है, और वो हमारे अंदर, मच्छर क्या कर रहा है, उस वायरस को हमारे अंदर उठा के लेके डाल रहा है। तो ऐसे ऑर्गेनिज्म को जो किसी चीज को कैरी करते हैं बच्चों, उन्हें हम लोग वेक्टर बोलते हैं। क्या बोला मैंने? जैसे मान लो आप घर से निकले, अब आपको कॉलेज जाना है या स्कूल जाना है, तो आप क्या करते हो, रिक्शा लेते हो, ठीक है। घर से बाहर निकले, रिक्शा लिए, बस लिया, फिर ट्रेन लिए, जो भी चीज लिए, ठीक है। उस पर आप बैठे और उसने आपको क्या कर दिया, वहां पे उतार दिया, आपके स्कूल के सामने, कॉलेज के सामने, या फिर घर के जहां पे भी आपको जाना है, सही है। तो वहां पे आपको उतार दिया। तो आपका जो रिक्शा है, बस है या ट्रेन है, वो एक मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट की तरह हो गया, समझ रहे हो। तो बायोलॉजी में कोई भी चीज, अगर आप कोई भी चीज ऐसी यूज कर रहे हो जो किसी चीज को ट्रांसफर कर रही है, एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर कर रही है, तो बायोलॉजी में बच्चों उसे वेक्टर कहा जाता है। जैसे हम लोग बायोटेक्नोलॉजी में भी वेक्टर पढ़ेंगे आगे चलकर, जब अगर लेसन चालू किया मैंने तो वहां पे भी मैं आप लोगों को वेक्टर पढ़ाऊंगा। तो वेक्टर का जनरल सा मतलब मैंने आपको समझा दिया कि कोई भी चीज जो एक चीज को यहां से उठाकर दूसरी जगह पे लाके रख रही है, उसे हम लोग वेक्टर कहेंगे, सही है। तो जो मॉस्किटो है, एक्चुअल में मॉस्किटो इज अ वेक्टर, ठीक है। मॉस्किटो क्या है, एक टाइप का वेक्टर है बच्चों, जो हम लोग को देखने के लिए मिलता है मलेरिया का। कौन सा मॉस्किटो यूज होता है, कौन से मॉस्किटो में मलेरिया के वायरस होते हैं, वायरस तो नहीं, प्लाज्मो प्रोटोजोआ किसमें होते हैं बच्चों, ये है एनोफिलीज मॉस्किटो। क्या नाम है इसका, it is Anopheles mosquito, it is a female, female mosquito, सही बात है। देखो ज्यादातर जो हमको मॉस्किटोज काटती हैं वो फीमेल ही काटती हैं। मेल मॉस्किटोज जो होते हैं बच्चों वो हर्बीवोरस होते हैं, वो प्लांट के ऊपर घूमेंगे, प्लांट को खाएंगे। बट जो फीमेल मॉस्किटोज होती है वही इंसान का ब्लड रिमूव करती है। हम लोग ऐसा कह सकते हैं, ऐसा क्यों? क्योंकि देखो फीमेल एग बनाती है, एग ले करती है, और एग बनाने के लिए, रिप्रोडक्शन करने के लिए उन्हें ब्लड की जरूरत होती है, ब्लड के अंदर जो न्यूट्रिशन होते हैं उनकी जरूरत होती है, सही बात है। इसीलिए जो फीमेल्स होती है वही आपका क्या करेंगी, हमेशा आपको काटेंगी। बाकी जो मेल्स होते हैं वो ज्यादातर हर्बीवोरस होते हैं, तो वो आपको प्लांट के एरिया मिलते हुए, प्लांट को खाते हुए देख, देखने के लिए मिलेंगे, सही बात है, ठीक है। सो वेक्टर कौन सा वेक्टर है बच्चों, Anopheles mosquito. Anopheles mosquito is a female mosquito, जो कि एक वेक्टर है किसका, मलेरिया के प्रोटोजोआ का। कितने टाइप के प्रोटोजोआ है, चार प्रकार के प्रोटोजोआ है। देखो यहाँ पे मैंने नाम दिया हुआ है, चार प्रकार के प्लाज्मोडियम है। सबसे पहला है बच्चों प्लाज्मोडियम ओवेल, ठीक है। सबसे पहला क्या है, प्लाज्मोडियम ओवेल, ठीक है। उसके बाद है प्लाज्मोडियम। देखो ये जो मैंने पीपी लिखा है, it is nothing but plasmodium, मैंने बार बार नहीं लिखा, मैंने सिर्फ पी लगा के डॉट लगा दिया। सो पी यानी प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम, ठीक है, एक है आपका फैल्सीपेरम। उसके बाद है प्लाज्मोडियम आपका मलेरिया, देखो सिंपल सा नाम है प्लाज्मोडियम मलेरिया, और एक आपका प्लाज्मोडियम वाइवैक्स, ठीक है, वाइवैक्स, क्लियर है। So Plasmodium ovale, Plasmodium falciparum, Plasmodium malaria और प्लाज्मियम प्लाज्मोडियम वाइवैक्स, सही है। ये वाइवैक्स ही है ना या फिर ई है, एक बार चेक कर लेना टेक्स्ट बुक में, देख लेना क्या है, सही है। अब इसमें से सबसे डेंजर कौन सा है, सबसे डेंजर है बच्चों फैल्सीपेरम। अगर किसी भी पर्सन को फैल्सीपेरम वाला मलेरिया हो जाए तो उसकी डेथ भी हो सकती है, उसकी डेथ भी हो सकती है बच्चों, समझ में आई बात, ठीक है। क्या लिख दिया मैंने, ओके, ठीक है। तो अगर किसी भी पर्सन को फैल्सीपेरम वाला मलेरिया हो जाए, उसको ऐसा वाला मॉस्किटो काट ले जिसके अंदर प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम है, तो उसकी डेथ भी हो सकती है, इतना खतरनाक होता है। और जो कॉमन होता है, कॉमन वाला कौन सा होता है, ओवेल, ये वाला प्लाज्मोडियम ओवेल, ये ज्यादातर लोगों को होता है, जिससे जो इतना लीथल नहीं है, ज्यादातर लोगों को यही वाला मलेरिया होता है, पर ये वाला मलेरिया काफी ज्यादा लीथल है। आप लोग देख लो ना, जिसका नाम बड़ा है वो लीथल है, ऐसा ऐसा याद कर लो, जिसका नाम सबसे बड़ा है वो क्या है, ज्यादा लीथल है, जिसकी वजह से ज्यादा डेथ होती है। अब अगर इसके होस्ट की बात करें बच्चों, होस्ट मैंने आपको बताया, होस्ट मैंने आपको बताया, होस्ट उसे कहते हैं जिसकी बॉडी में आपका मलेरिया रहेगा, सही है। अगर मान लो मेरे बॉडी में कोई भी पर्सन रह रहा है, मेरे ही बॉडी का न्यूट्रिशन खा रहा है और मुझे ही बीमारियां कॉज कर रहा है, so it is a host. सही बात है, मैं उसके लिए होस्ट बन गया, सही है। वो मेरे लिए, मैं, मैं क्या बन गया उसके लिए, होस्ट बन गया। और वो मेरे लिए क्या है, वो मेरे लिए बच्चों पैरासाइट की तरह है, हम लोग ऐसा कह सकते हैं। अब अगर मैं इस प्लाज्मोडियम के, इस प्लाज्मोडियम फैलेसेरा या फिर मैं सिर्फ प्लाज्मोडियम बोलता हूं इन सबको, प्लाज्मोडियम के होस्ट की बात करें तो इनके दो होस्ट हैं। वैसे होस्ट दो प्रकार के होते हैं, पहले मैं तुम लोगों को टाइप समझा दूं। दो प्रकार के होस्ट होते हैं बच्चों, एक होता है प्राइमरी होस्ट, ठीक है, और एक होता है सेकेंडरी होस्ट। दो प्रकार के होस्ट आप लोग को देखने के लिए मिलते हैं, एक होता है प्राइमरी होस्ट और एक होता है सेकेंडरी होस्ट। अब प्राइमरी होस्ट कौन होगा, आप लोग इमेजिन करो कि एक प्लाज्मोडियम के लिए मॉस्किटो प्राइमरी होस्ट है या इंसान प्राइमरी होस्ट है, बताओ बताओ। अगर आपको लगता है कि मॉस्किटो प्राइमरी होस्ट है, then you are right, mosquitoes are primary host and humans are secondary host. अब आप लोग सोच रहे होंगे कि सर ये प्राइमरी सेकेंडरी किस बेस पर डिसाइड कर रहे हैं हम लोग। बच्चों हम लोग इस बेस पर डिसाइड कर रहे हैं कि जिस भी होस्ट के अंदर आपका प्लाज्मोडियम सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करेगा, ध्यान से सुनो मैंने क्या बोला, जिस भी होस्ट के अंदर आपका प्लाज्मोडियम सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करेगा वो होस्ट उसके लिए प्राइमरी होस्ट है। तो इसका सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कहां पे होता है, मॉस्किटो के अंदर, और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कहां पे होता है आपका, ह्यूमन के अंदर। ठीक है, मैं पढ़ाऊंगा अभी आप लोगों को, लाइफ साइकिल बताऊंगा इनकी, पर इतना समझ में आ गया, I hope आप लोग इतना समझ में आ गया। स्क्रीनशॉट ले लो एक बार, समझ में आ गया? ठीक है, तो मैंने क्या बोला, आपका जो होस्ट है, दो प्रकार के होस्ट होते हैं, एक प्राइमरी होस्ट और एक सेकेंडरी होस्ट। प्राइमरी होस्ट उसे कहते हैं जिसके अंदर वो कोई भी आपका पैथोजन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कर रहा हो। तो हमारा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो प्लाज्मोडियम है वो कहां करता है, मॉस्किटो के अंदर करता है। So mosquito is a primary host and human is a secondary host. Clear है? अब बच्चों इसके लाइफ साइकिल के बारे में थोड़ा सा बात करते हैं। ठीक है, मैंने डायग्राम लाया हुआ है, पर मैं आप लोगों को खुद से पहले बना के दिखाता हूं और समझाता हूं बच्चों कि इसकी लाइफ साइकिल कैसी है, कैसे ये जिंदगी व्यतीत करता है, कैसे इसके एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होते हैं, कैसे इसके सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होते हैं। थोड़ा सा ध्यान से सुनो। मान लो, मान लो ये आपकी स्किन की लेयर है, suppose suppose this is the skin, ये आपकी स्किन है। ठीक है, अब स्किन के बाहर से बच्चों एक मॉस्किटो आएगा, मान लो ये आपका मॉस्किटो है जो कि ऐसे डंक लेकर आ रहा है, ठीक है, दिख रहा है बराबर। अब ये डंक लेकर आ रहा है बच्चों, और इसने आपको क्या किया, यहाँ पे काट लिया। अब जैसे ही इसने आपको काटा, जैसे इसने आपको काटा, इसने क्या छोड़ दी, यहाँ पे कुछ प्लाज्मोडियम छोड़ दिया अंदर। इसने क्या कर दिया, आपके स्किन के अंदर क्या छोड़ दिया, प्लाज्मोडियम छोड़ दिया। स्किन के अंदर मतलब कहां पे, ब्लड वेसल में ना, यहाँ पे ब्लड वेसल होगी, यहाँ पे ब्लड वेसल होगी, ठीक है। तो इसने ब्लड वेसल में क्या कर दिया, अपने प्लाज्मोडियम छोड़ दिया। ये जो प्लाज्मोडियम, ये जो जिस फॉर्म में है बच्चों, इसको हम लोग कहते हैं इट इज अ स्पोरोजोइट। किस फॉर्म में है, इसका नाम क्या है, these are the sporozoite, ठीक है। जिस फॉर्म में है इसे हम लोग क्या बोल रहे हैं, इट इज अ स्पोरोजोइट। अब याद करो लेक्चर नंबर वन में आप लोगों को मैंने बताया था कि जैसे ही ब्लड में कोई भी दूसरा पैथोजन एंट्री करता है, कहां उस वहां पर दो हीरोज की एंट्री होती है। कौन कौन से दो हीरोज, एक था आपका न्यूट्रोफिल और एक था आपका मैक्रोफेज, सही है। मैक्रोफेज किससे बना था, मोनोसाइट से बना था। तो एक आपका न्यूट्रोफिल और एक आपका मैक्रोफेज, दोनों आते हैं पकड़ने के लिए कि भैया चलो ये देखो, ये एक बाहर से बंदा आ गया है, इसको तो मारना पड़ेगा, ठीक है। तो सब इसको खाना स्टार्ट कर देते हैं। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं, मैंने आपको सिखाया था वहां पे कि जो मैक्रोफेजेस होते हैं या फिर जो न्यूट्रोफिल्स होते हैं, उनके खाने की एक स्पीड होती है, और अगर बैक्टीरिया उनके खाने की स्पीड से ज्यादा अगर वो बढ़ने लगा, जल्दी रिप्रोडक्शन करने लगा, तो भैया इनकी तादाद बढ़ने लगेगी ना। तो अगर मैं बात बताऊं बच्चों, अगर जो यहाँ पे जो प्लाज्मोडियम है ये थ्री एक्स स्पीड से, मतलब तीन गुना, तीन गुना ज्यादा स्पीड से रिप्रोडक्शन करता है जिस स्पीड से आपका न्यूट्रोफिल उसको खा रहा है, समझ रहे हो। तो न्यूट्रोफिल जिस स्पीड से खा रहा है उसके उससे तीन गुना ज्यादा स्पीड से क्या कर रहा है आपका प्लाज्मोडियम रिप्रोडक्शन कर रहा है। तो ये फटाफट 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 बाइनरी फिजन के थ्रू सेल डिवीजन करते जा रहा है, करते जा रहा है, करते जा रहा है, और अपने, अपने नंबर को क्या करते जा रहा है, इंक्रीज करते जा रहा है। बात समझ में आई, बात समझ में आई। तो बाइनरी फिजन कर रहा है, इसका मतलब it is a asexual kind of reproduction. अब ये ज्यादा देर ब्लड में रहेगा नहीं, ये ना ज्यादा देर ब्लड में रहता नहीं। ये बोलता है यार ब्लड में रहूंगा तो यार आपका जो मैक्रोफेजेस है और जो न्यूट्रोफिल्स है तो ये तो पीछे ही पड़े रहेंगे, तो मैं क्या कर, काम क्या करता हूं, मैं ब्लड से निकल जाता हूं, ठीक है। ये ट्रैवल कर करके कर करके बच्चों ये एक ऑर्गन के पास पहुंचते हैं। ये ऑर्गन, क्या नाम है इस ऑर्गन का, नाम क्या है, it is a liver, our liver cell, ठीक है, हमारे लिवर के पास पहुंचता है। अब मैंने आप लोगों को देखो कल लास्ट वाले लेक्चर में बताया था कि जब ये ब्लड से आगे चल के किसी सेल्स के अंदर घुस जाते हैं और सेल्स के अंदर अपना टॉक्सिन रिलीज करते हैं, बताया था ना मैंने। तो ये जो है प्लाज्मोडियम, ये कौन से सेल के अंदर घुसता है बच्चों, ये लिवर के सेल्स के अंदर घुसता है। तो मान लो यहाँ पे लिवर्स के कुछ सेल है, यहाँ पे लिवर्स के क्या कुछ सेल है। लिवर के सेल को हम लोग क्या बोलते हैं, हिपैटोसाइट। बायोलॉजी में लिवर के सेल को हमेशा क्या कहते हैं, हिपैटोसाइट। क्लियर है? क्लियर है? अगर कहीं भी, अगर कहीं भी ये वर्ड आ गया आपका, ठीक है, अगर ये कहीं भी वर्ड आ गया, हिपैटो वर्ड आ गया, तो इसका मतलब वो किससे लिंक्ड है? वो आपके लिवर से लिंक्ड है। क्लियर है? तो अब आपके हिपैटोसाइट सेल में ये जो छोटे छोटे, ये जो छोटे छोटे प्लाज्मोडियम आए थे, ठीक है, अब ये किसमें एंटर कर जाएंगे? आपके लिवर में, और ये यहां पे आ गया, सही है। अब ये जैसे ही बच्चों इसके अंदर आते हैं ना, अब ये बाइनरी फिजन से अलावा अब ये मल्टीपल फिजन में करने लगते हैं। अब ये क्या करने लगते हैं? मल्टीपल फिजन, ठीक है। तो इसके अंदर ऐसा बड़ा सा स्ट्रक्चर बना लेते हैं, इसके अंदर ये ऐसा बड़ा सा कुछ स्ट्रक्चर बना लेते हैं। इस स्ट्रक्चर को बच्चों हम लोग शाइजोंट कहते हैं। क्या बोलते हैं इसको? शाइजोंट, ठीक है। यहां देखो, these are known as schizont, clear है? So this is the schizont. अब मैंने आप लोगों को समझाया है कि मल्टीपल फिजन पढ़ा होगा ना आप लोग ने। मल्टीपल फिजन मतलब क्या है? बहुत सारे एक साथ बन जाएंगे और बहुत सारे अलग अलग फटाफट टूटने लगेंगे, सही बात है। तो यहां पे क्या होगा, यहां पे क्या होगा, अगर मैं इसको मिटाऊं तो ये क्या करेंगे, यहाँ पे मल्टीपल फिजन के बाद बच्चों ऐसे बहुत सारे यहाँ पे क्या बन जाएंगे, आपके प्लाज्मोडियम बन जाएंगे, ऐसे बहुत सारे प्लाज्मोडियम बन जाएंगे। और ये प्लाज्मोडियम यहाँ से क्या हो जाएंगे, ऐसे टूट टूट के बाहर निकलने लगेंगे। बाहर निकलने के बाद ये दूसरे हेपेटिक सेल के अंदर भी जाएंगे। मान लो यहाँ पे एक दूसरा हेपेटिक सेल है, तो ये इनके अंदर भी जाएंगे और इसके अंदर भी सेम ऐसा शाइजॉन्ट बनाएंगे और फिर यहाँ से क्या हो जाएंगे, ये बहुत सारे यहाँ से निकलने लगेंगे। अब इन्होंने हेपेटिक आपके लिवर को भी खराब कर दिया, आपके लिवर को भी ऑलमोस्ट खराब कर दिया। अब ये कहाँ जाएंगे, अब ये वापस बच्चों एंट्री करते हैं ब्लड के अंदर। देखो यहाँ पे मान लो this is the blood vessel, ये क्या है आपकी ब्लड वेसल है। थोड़ा छोटा बना रहा हूं पर I hope आप लोगों को दिख रहा होगा, सही है। थोड़ा सा वीडियो क्वालिटी बढ़ा लेना, 480 कर लेना अगर आप लोगों को नहीं समझ में आ रहा है तो, ठीक है। देखो सब आप लोगों को समझाने की कोशिश कर रहा हूं। इसके बाद बच्चों क्या करेंगे, जैसे ही लिवर से इनका काम हुआ, देखो जैसे ही इनका लिवर से काम हुआ बच्चों, अब ये नेक्स्ट एंटर करते हैं। देखो दीज कहां गए ये, अब ये नेक्स्ट एंटर करते हैं बच्चों आपके किसके अंदर, ब्लड के अंदर। और ब्लड में एक बहुत इंपॉर्टेंट सेल प्रेजेंट होता है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, आरबीसी, सही है, ऐसे आरबीसी प्रेजेंट होता है। अब ये घुस जाते हैं बच्चों आरबीसी के अंदर, यहाँ पे आरबीसी में घुस गए, समझ रहे हो, ये कहां घुस गए, आरबीसी के अंदर घुस गए। और आरबीसी के अंदर भी एक शाइजॉन्ट बनाने लगते हैं, मतलब आरबीसी के अंदर भी क्या करने लगते हैं, ये मल्टीपल फिजन करने लगते हैं। तो ऐसा बड़ा सा एक स्ट्रक्चर बना लेंगे। अब देखो ये सिंपली क्या कर रहे हैं, सेल्स को डिस्ट्रॉय कर रहे हैं। यहां पे देखो, यहां ये बने, ये फटा, तो ये जितना भी ये जो ये वाला जो हेपेटिक सेल था ये खराब हो गया, टॉक्सिन हो गया, खराब हो गया, समझ रहे हो। तो सिंपली ये भी क्या कर रहे हैं, यहां पे बनाए, इस यहां पे भी शाइजॉन्ट बनाए। ये साइडॉन साइजॉन को हम लोग क्या बोलेंगे, ये है आपका बच्चों, ये है this is the erythroblastic schizont, सही है, आरबीसी को हम लोग इरिथ्रोब्लास्ट कहते हैं। So it is it is the erythroblastic schizont, सही बात है, ठीक है, इरिथ्रोब्लास्टिक साइजॉन्ट, समझ में आ रही बात। अब इसके बाद नेक्स्ट क्या होगा, देखो नेक्स्ट, अब ये बहुत ज्यादा मल्टीपल ये कर चुके हैं, ठीक है, बहुत ज्यादा कर चुके हैं। मान लो यहाँ पे आगे, अब इनके पास दो रास्ते हैं, या तो ये पूरे के पूरे आरबीसी को डिस्ट्रॉय कर दे, जो कि ये नहीं करेंगे। क्यों? अगर ये सारे आरबीसी को डिस्ट्रॉय कर दे बच्चों मान लो, ठीक है, तो इंसान की मौत हो जाएगी। अगर आरबीसी नहीं रहेंगे तो इंसान की मौत हो जाएगी ना, क्योंकि ब्लड आरबीसी का फंक्शन क्या है, ऑक्सीजन को सारे सेल्स तक ट्रांसपोर्ट करना। अगर बच्चों सारे सेल्स तक ऑक्सीजन ही नहीं मिलेगा, सारे सेल्स को ऑक्सीजन ही नहीं मिलेगा तो सेल की डेथ हो जाएगी, सही बात है। तो ये सारे सारे आरबीसी को डिस्ट्रॉय नहीं करते, ये आते हैं बच्चों यहाँ पे, यहाँ पे आते हैं और ये अपना दैट is gametophyte बनाते हैं। They form gametophyte. Now what is gametophyte? Gamete को बनाने वाले सेल्स को गैमेटोफाइट कहते हैं। This is not a gamete, ये कोई गैमेट नहीं है, पर इस इससे इस सेल से आगे चल के गैमेट का फॉर्मेशन होने वाला है, सही है। So these are known as gametophyte. तो यहाँ पे फॉर्म हो गया गैमेटोफाइट। अब मान लो यहाँ पे ऐसे गैमेटोफाइट बन गया, यहाँ पे मेल गैमेटोफाइट, फीमेल गैमेटोफाइट, इसके स्किन के पास, ऐसे स्किन के पास आ जाते हैं ये। और अब ये वेट करते हैं कि वापस कोई मच्छर इन्हें काटे। मान लो यहाँ पे वापस एक मच्छर था, ठीक है, एक वापस ऐसे मच्छर था और इसने अपनी चोंच यहाँ दबाई, ठीक है, और इसने क्या किया, इसको काटा। जैसे इन मच्छर ने इसको काटा, ये वाला जो स्ट्रक्चर था ये कहाँ चला गया, इसके अंदर चला गया। ये वाला स्ट्रक्चर था ये वापस, ये जो गैमेटोफाइट था ये कहाँ चले गए, वापस इस मच्छर के अंदर चले गए, सही है। तो अब मैं बना रहा हूं, अब मैं देखो ये मच्छर की गट बना रहा हूं, गट, गट समझते हो ना, एलिमेंट्री कैनाल, ठीक है, मच्छर की गट को हम लोग एलिमेंट्री कैनाल बोलते हैं। तो यहाँ पे एक है आपका male reproductive, male gametophyte, this is the male gametophyte and this is the female gametophyte, सही बात है, गैमेटोफाइट बन गया। अब ये दोनों गैमेटोफाइट बच्चों गैमेट बनाएंगे, तो ये अपना मान लो इसने स्पर्म बना दिया, दूसरे कलर से बनाते हैं, मान लो इसने अपना स्पर्म बना दिया तो ये मेल गैमेट है, मान लो इसने अपना ओवम बना दिया तो ये दोनों आपस में क्या हो जाएंगे, फ्यूज हो जाएंगे, और जैसे ये दोनों फ्यूज होंगे यहाँ पे क्या बन जाएगा, zygote. Suppose this is the zygote. अब ये जैसे ही जाइगोट फॉर्म होगा, जैसे ही जाइगोट फॉर्म होगा ये बड़ा हो जाएगा, और ये जैसे ही बड़ा हो जाएगा, देखो ये जाइगोट जैसे ही बड़ा हो जाएगा ना, ऐसे बड़े हो गए जाइगोट्स, ठीक है, और यही कहलाने लगेगा बच्चों आपका स्पोरोजोइट, यही आपका स्पोरोजोइट कहलाने लगेगा। और ये स्पोरोजोइट इस मच्छर के सलाइवा में जाके बैठ जाएगा, जो सलाइवरी ग्लैंड होता है ना, उस सलाइवरी ग्लैंड में स्पोरोजोइट, स्पोरोजोइट्स क्या हो जाएगा, जाके बैठ जाएगा, और ये मच्छर वापस किसी और को काटेगा, समझ रहे हो। तो दिस इज द साइकिल, समझ आ रही बात। ये एक साइकिल है बच्चों जो चलता रहता है। ये आपकी स्किन के अंदर की प्रोसेस है, ये आपकी स्किन के बाहर की प्रोसेस है, मतलब बाहर क्या चल रहा है। अब एक सवाल और बच्चे पूछते हैं कि सर जब मेल गैमेटोफाइट और फीमेल गैमेटोफाइट बन गया था ह्यूमन की बॉडी में ही, तो यहीं पे क्यों नहीं उसने अपना सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करने की कोशिश की? देखो इसका एक इसका एक रीजन है बच्चों कि ह्यूमन की बॉडी का जो टेम्परेचर होता है उस टेम्परेचर में ये इनका सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं होता। इनके सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करने का जो टेम्परेचर है बच्चों ये इनके गट में ही मिलता है। समझ लो टेम्परेचर का खेल है, क्योंकि टेम्परेचर पे ही बहुत सारे एंजाइम एक्टिवेट होते हैं। हमारे बॉडी में जितने भी एंजाइम है वो एक टेम्परेचर पे ही एक्टिवेट होंगे ना। अगर मान लो मैं अपने बॉडी का टेम्परेचर बढ़ा दूं, कम कर दूं, तो मेरे एंजाइम की एक्टिविटी कम ज्यादा हो जाएगी। इसीलिए हमारा जो बॉडी का टेम्परेचर है वो हमेशा 37 ही होता है, ज्यादा कम नहीं होता। क्यों? क्योंकि हमारे बॉडी के जितने भी एंजाइम है वो उस टेम्परेचर के ऊपर परफेक्ट काम कर रहे हैं। समझ में आ रही बात? ठीक है, सो I hope आप लोगों को समझा। तो जो मॉस्किटो का गट है, मॉस्किटो की बॉडी है, उसका टेम्परेचर ही इनके लिए वल्नरेबल होता है, वल्नरेबल नहीं फेवरेबल होता है, ठीक है, जिसमें ये अपना क्या करता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कर सकते हैं। अब आप लोग देख रहे हो कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कहां पे हो रहा है, मॉस्किटो के अंदर हो रहा है। That's why mosquito is a primary host. And humans के अंदर क्या हो रहा था, देखो मल्टीपल फिशन, बाइनरी फिशन, सो इसके अंदर एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो रहा था, that's why it is a secondary host. Clear है, समझ में आ गया बात? अब अपने डायग्राम पे आ जाओ, बुक के डायग्राम पे आ जाओ। देखो बुक में भी सेम डायग्राम है। ये मॉस्किटो इसने काटा, ठीक है, तो यहाँ पे देखो ये सेल्स आ गए, ब्लैक कलर से बना दो, ब्लैक कलर दिखेगा ना, वैसे ब्लैक कलर यूज करने का मौका तो मिलता नहीं है, यहीं पे यूज करेंगे हम लोग, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ऐसे बहुत सारे ऐसे आ गए, these are the sporozoite. देखो स्पोरोजोइट यहाँ पे दिया हुआ है, स्पोरोजोइट ये भी है और ये भी है, these are also sporozoite. फिर स्पोरोजोइट कहाँ घुसते बच्चों, देखो हिपैटिक सेल में। हिपैटिक सेल में जैसे ही घुसे, यहाँ पे क्या फॉर्म करेंगे वो हाइपनो हाइपनोजोइट, मतलब वही हिपैटिक के अंदर डॉर्मेंसी ला देंगे और हिपैटिक हिपैटिक सेल को क्या करेंगे, फोड़ देंगे, जिसकी वजह से यहाँ पे एक मैच्योर शाइजोंट बनता है, सही है, these are the schizont. फिर शाइजोंट आगे चले क्या होता है, टूट जाता है, टूट जाता है, ठीक है, और यहां से बहुत सारे ऐसे मीरोजोइट्स निकलते हैं। अच्छा ये मैंने तुम लोगों को नहीं बताया ना, यहाँ पे जो सेल्स निकल रहे हैं ये वाले, इन्हें हम लोग मीरोजोइट्स कहते हैं। ये जो सेल्स निकल रहे हैं यहां से, these are the merozoites, ठीक है, ये मैंने आप लोगों को नहीं बताया, I am so sorry, कोई बात नहीं, चलो बाकी प्रोसेस तो मैंने आप लोगों को बढ़िया बता दी है, सही बात है। उसके बाद ये मीरोजोइट देखो कहाँ जाते हैं, इरिथ्रोसाइट में जाते हैं। देखो यहाँ पे इरिथ्रोसाइटिक क्या बनता है, साइजोन बनता है, और उसके बाद ये किसके अंदर एंटर करते हैं, देखो यहाँ पे फिर गैमेटोफाइट बन जाते हैं, ठीक है। फिर गैमेटोफाइट वापस मच्छर के अंदर जाता है, मच्छर के अंदर माइक्रोगैमेट, यहाँ पे गैमेट बनेगा, गैमेट से फिर यहाँ पे जाइगोट बनेगा, जाइगोट के अंदर फिर ये मॉस्किटो के मिड, देखो सारा काम कहाँ पे हो रहा है, मिड गट में हो रहा है, गट में, मिड गट में वहीं पे हो रहा है, ठीक है। फिर यहाँ पे क्या बनेगा आपका, ऊसाइट बनेगा, ऊसाइट बर्स्ट होगा, तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, स्पोरोजोइट, जो कि कहाँ चले जाएंगे, सलाइवा में। समझ में आ रही बात? ये डायग्राम अगर आप लोगों को नहीं दिख रहा होगा क्लियर तो टेक्स्ट बुक उठाओ, उसके अंदर भी सेम डायग्राम दिया हुआ है। और ये फिर ये पूरा साइकिल क्या होने लगेगा, कंप्लीट हो जाएगा। सही बात है। So it is a life cycle of Plasmodium, ठीक है। प्लाज्मोडियम का ये आपका क्या है, लाइफ साइकिल। क्लियर है? इसके जो सिम्टम्स है देख लेना एक बार, पढ़ लेना, सिंपल सिंपल होंगे, फीवर होगा, हेडेक होगा, फटीग होगा, यही सब चीजें दी हुई है। सही है। तो आ जाओ बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट। नेक्स्ट है बच्चों एमीबियासिस, या फिर इसे ब्लडी डायरिया भी बोलते हैं, ठीक है। एमीबियासिस क्या होता है, देखो ये एक और प्लाज्मोडियम की वजह से होता है, प्लाज्मोडियम तो नहीं, एक प्रोटोजोआ की वजह से होता है बच्चों, जिसका नाम है एंटाअमीबा हिस्टो हिस्टोलिटिका, ठीक है, एंटाअमीबा हिस्टोलिटिका। अब ये क्या है, ये एक टाइप का, it is a type of protozoa, is a type of protozoa, सही बात है, एक प्रोटोजोआ की वजह से ये होता है। अब ये कैसे फैलता है, एक सेकंड बच्चों, अब ये कैसे फैलता है, ठीक है, अभी अपना डाउट है कि आखिरकार फैलता कैसे है। तो मान लो देयर इज अ पर्सन, इसको मैं थोड़ा साइड कर देता हूं। तो सपोज सपोज एक कोई पर्सन है जिसको पहले से ही एमीबियासिस हो चुका है। ये बच्चा बहुत ही ज्यादा, जो पर्सन है वो बहुत ही ज्यादा मायूस है। क्यों भैया? क्योंकि उसको बीमारी हो गई है, ये की बीमारी हो गई है इसको, ठीक है। कौन सी बीमारी है? It is a amoebiasis. अब इस ये जो पर्सन है बच्चों ना, इस पर्सन जब ये जो ये जो पर्सन का पूप होगा, पूप पूप समझते हो ना, पॉटी, समझ रहे हो, ठीक है। तो इस पर्सन की जो पूप होगा, मान लो दिस इज द पूप, ऐसे, ठीक है, ये पूप है इस पर्सन का। अब इसके पूप में या फिर इस पर्सन की पॉटी में कह सकते हैं, चलो इस वर्ड को अभी यूज नहीं करेंगे अपन, ठीक है। इसके अंदर बच्चों यहाँ पे कुछ सेल्स देखने के लिए मिलते हैं, यहाँ पे यहाँ पे ऐसे कुछ सेल्स देखने मिलते हैं। किसकी सेल में? देखो ध्यान से, सबके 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 पूप में नहीं देखने के लिए मिलता, उस पर्सन के जिसको क्या हुआ है, ये इन्फेक्शन पहले से हुआ हुआ है, सही है। तो उसके पूप में ऐसा इन्फेक्शन, ये ऐसे सेल्स देखने के लिए मिलते हैं जिसके अंदर चार न्यूक्लियस होते हैं, जिसके अंदर क्या होते हैं, चार न्यूक्लियस होते हैं। This structure is known as tetra nucleated cyst. इसे एक्चुअल में सिस्ट कहते हैं, इसे एक्चुअल में क्या बोलते हैं, सिस्ट बोलते हैं, बट इसके अंदर चार न्यूक्लियस होते हैं, that's why it is a tetra nucleated cyst. सही बात है, ठीक है। इसका नाम थोड़ा सा बाजू में लिख लेते हैं, ठीक है, ये इसका नाम है, क्लियर है, ठीक है। इसका नाम क्या है, टेट्रा न्यूक्लिएटेड सिस्ट। अब मान लो यहां से कोई मक्खी आई, इमेजिन यहां पे कोई मक्खी आई, ठीक है, okay, how to make a मक्खी, नहीं, इमेजिन ऐसे कोई मक्खी है, ठीक है, तो ऐसा एंटीना भी होता है क्या? नहीं, मक्खियों का एंटीना नहीं होता। मान लो इट इज अ मक्खी, ओके, ठीक है, उसको बोलते हैं ना हम लोग फ्लाई, हाउस फ्लाई। अब मान लो, अब इसको दिखा पूप, आप लोग देखा होगा ना, अगर मान लो ये जो पर्सन है इसने कहीं बाहर शौच कर दिया, बाहर इसने कहीं पे ऐसा कर दिया, हम इसलिए हम लोग बोलते हैं ना कि बाहर शौच नहीं करना चाहिए, हमेशा वॉशरूम के अंदर, बाथरूम के अंदर ही करना चाहिए, जिससे बहुत सारी बीमारियां फैलती है। उसी का एग्जाम्पल मैं यहाँ पे दे रहा हूँ आप लोग को। मान लो इस पर्सन ने जिसको ये एमीबियासिस हुआ हुआ है, इसने कहीं बाहर जाकर शौच कर दिया। अब इसके शौच में, इसके पूप, पूप में क्या प्रेजेंट है? टेट्रान्यूक्लिएटेड सिस्ट प्रेजेंट है। अब ये जो मक्खी है इसने देखा कि भैया यहाँ पे तो पॉटी है, चलो खाना मिलेगा, समझ रहे हो, ठीक है, तो ये फटाक से जाके इसके ऊपर बैठ जाएगी। अब ये बैठेगी, अपना खाना पीना तो खाएगी, जिसके साथ साथ ये जो सिस्ट है ना बच्चों, ये इसके पैर में चिपक जाता है। ये जो सिस्ट है इसके पैर में से चिपक जाता है, ऐसे इसके पैर में चिपक जाता है, सही है। अब यही मक्खी उड़कर, यही मक्खी बच्चों उड़कर जाएगी, उस समोसे पे बैठेगी जिस समोसे को आप खाने वाले हो। यही मक्खी जो है जैसे उड़ उड़कर उड़ उड़कर उड़ उड़कर यहाँ पे पहुंच जाएगी, ठीक है। अब ये इस समोसे पे पहुंच जाएगी, इस जिस समोसे को आप खाने वाले हो। तो it is a samosa, example दे रहा हूं, ठीक है। कोई भी चीजें बैठ सकती है, जो भी आप चीजें बाहर खाते हो, जो भी आप चीजें बाहर देते हो, जो भी अनप्रोटेक्टेड हो, जिसके ऊपर बहुत सारी मक्खियां बैठी होती है ना, आप लोग को पता है वो मक्खी कहां से आ रही है। अब मान लो यही वाली मक्खी इसके ऊपर बैठ गई, ठीक है, और ये मक्खी ने क्या किए, इसके पास जितने भी ये जो सिस्ट लगे हुए थे ना, ये जो सिस्ट लगे हुए थे, जैसे इसके ऊपर बैठी, ये सिस्ट आके किसके ऊपर लग गए, इस समोसा के ऊपर लग गए, ठीक है। अब आप लोग बड़े ही चाव से, बड़े ही पसंद से इस समोसे को पकड़ पकड़ कर खा रहे हो। मान लो ये आपका समोसा है, ठीक है, तो आपने ऐसे मुंह बड़ा किया है और ये एक हाथ है, ये हाथ को ऐसे पकड़ा हुआ है और इस समोसे को आप क्या कर रहे हो, खा रहे हो। अब जैसे ये सिस्ट आपके बॉडी के अंदर गया, ये जाता है सीधा बच्चों आपके इंटेस्टाइन में, ये जाता है सीधा किसके अंदर, आपके इंटेस्टाइन में, और आपके इंटेस्टाइन के अंदर ये बैक्टीरिया वापस फॉर्म हो जाता है। तो यहाँ पे ऐसे छोटे छोटे बैक्टीरिया ऐसे वापस फॉर्म हो जाते हैं और आपको भी ये बीमारी हो गई, समझ रहे हो, आपको भी ये बीमारी क्या हो गई, फैल गई इस पर्सन के थ्रू, जिसके पूप में क्या था, ये सिस्ट था, और ये सिस्ट आपकी बॉडी में गया थ्रू जो चीज आप बाहर खा रहे हो उसके थ्रू, और आपको भी क्या हो गया, ये बीमारी हो गई। किससे होती है बीमारी, एक प्रोटोजोआ से, जिसका नाम क्या है, एंटाअमीबा हिस्टोलिटिका, सही बात है। अच्छा, इस रूट को हम लोग क्या बोलते हैं, देखो अभी मैंने जो आपको दिखाया ना, इस रूट को हम लोग बोलते हैं बच्चों फीको ओरल रूट, इसे हम लोग कहते हैं it is a faeco oral route, सही है। फीको मतलब क्या, फीकस यानी और पूप, ठीक है, ओरल मतलब क्या, मुंह, तो आपके पूप से मुंह तक का जो सफर है, इस सफर को हम लोग क्या बोलते हैं, it is a faeco oral route, समझ में आई बात, ठीक है। तो कंटामिनेटेड चीजें, बाहर की जो अनवांटेड चीजें, उसको खाने से ये बीमारियां आपको हो सकती है। क्लियर है, क्लियर है, समझ में आ गया, एमीबियासिस का लाइफ साइकिल समझ में आ गया, क्लियर है। चलो आगे बढ़ते हैं।
What next? Next is बच्चों हेलमिंथिक डिजीज। अब देखो प्रोटोजोन दो डिजीज थी, खत्म हो गई, अब है हेलमिंथिक डिजीज। वो डिजीज बच्चों जो किसी हेलमिंथिस की वजह से होती है। सबसे पहले हम लोग को पढ़ना है बच्चों एस्कैरियासिस के बारे में, ठीक है। एस्कैरियासिस किसकी वजह से होती है? अच्छा, एस्कैरियासिस बच्चों होती है एस्कैरीज की वजह से। एस्कैरिस नाम का एक हेलमिंथिक, हेलमिंथिस है, वॉर्म है, जिसकी वजह से आपका एस्कैरियासिस फॉर्म होता है, ठीक है। आपने डायग्राम देखा होगा, एस्कैरियासिस दो होते हैं, ऐसे बड़े और एक छोटे। जो बड़ी वाली होती है वो फीमेल होती है, बड़ा वाला छोटा मेल होता है, सही है, ठीक है। इसके अंदर सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म देखने के लिए मिलती है, ये हम लोग ने पढ़ा था अपने इलेवेंथ में, सही है। अभी हम लोग को क्या पढ़ना है, देखो ये किसकी वजह से होता है, आपका एस्कैरिस की वजह से होता है, ठीक है। और इसका होस्ट क्या है बच्चों, इसका प्राइमरी होस्ट है, सिर्फ एक ही होस्ट है इस दुनिया में, इसका सिर्फ एक ही होस्ट है और ये किसी को नहीं होता, ठीक है। किस, कौन है इसका होस्ट? इंसान, हम, वी आर द होस्ट, समझ रहे हो। तो हम हैं इसके होस्ट, किसके होस्ट? आपके एस्कैरियासिस के। तो एस्कैरियासिस सिर्फ आप लोग को हमारे अंदर ही देखने के लिए मिलेगा और हम ही इसके प्राइमरी होस्ट है, मतलब हमारे अंदर ही ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करेगा, ठीक है। और मैंने क्या लिखा हुआ है, किससे होती है, देखो ये आपके वही फीको ओरल रूट से ही होती है, that is contaminated food and water, लिख सकते हो यहाँ पे भी आप, फीको ओरल रूट से ही आपको ये भी चीजें होती है, समझ में आई बात, ठीक है। और क्या क्या देखो, अगर आपको सिम्टम्स क्या क्या देखने के लिए मिलेंगे, यहाँ पे मैंने कुछ यूनिक सिम्टम्स लिखे हुए हैं, बाकी नॉर्मल सिम्टम तो आपके बुक में दिया ही होगा, फीवर होगा, चिल्स होगा, वो सारी चीजें दी हुई है। कुछ यूनिक चीजें मैंने यहाँ पे लिखी हुई है, जैसे क्रैम्प्स, आपको क्रैम्प्स आते हुए देखने के लिए मिलेंगे, ठीक है। और साथ साथ में आप लोग की बॉडी में इंटरनल ब्लीडिंग होगी, सही है, आपको नहीं, ठीक है, गलती से मैं बार बार आप आपको बोल रहा हूं, मैं नहीं चाहता किसी कोई बीमारी हो, बट जिस भी पर्सन के अंदर होगा उसे इंटरनल ब्लीडिंग देखने के लिए मिलेगा, सही है, ठीक है। उसके बाद उसका इंटेस्टाइनल ब्लॉक हो जाएगा, उसका इंटेस्टाइन जो होता है ऐसे इंटेस्टाइन, इसके अंदर इतने सारे एमीबियासिस भर जाते हैं बच्चों, इसके अंदर इतने भर जाते हैं कि इसका जो इंटेस्टाइन होता है वही ब्लॉक हो जाता है बहुत सीवियर कंडीशन में, और किसी किसी कंडीशन में किसी किसी पर्सन का जो इंटेस्टाइन वो बर्स्ट हो जाता है बिकॉज ऑफ दिस वॉर्म्स, समझ रहे हो। तो कितनी बेकार बीमारी है, समझ रहे हो, ठीक है। This is the ascariasis. Now next, next is elephantiasis. Elephantiasis मतलब क्या, जिसी को हम लोग बच्चों फाइलेरियासिस भी कहते हैं, सेम बीमारी है एलिफेंटियासिस और फाइलेरियासिस। नाम सुन के ऐसा लगता है ये एलिफेंट में होनी चाहिए, पर होती इंसानों में है, सही है। हिंदी में इसे हाथी पांव बोलते हैं। फोटोज में देखा होगा आप लोगों ने, फोटो दी हुई आपके बुक में कि लोगों के जो पैर होते हैं ऐसे बड़े बड़े हो जाते हैं, फूक जाते हैं, समझ रहे हो, ऐसे बड़े बड़े पैर हो जाते हैं बिकॉज ऑफ दिस। अब ये होता कैसे है, ये एक हेलमिन्थिस की वजह से होता है, ठीक है, ये एक हेलमिन्थिस की वजह से होता है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, वुचरेरिया बैंक्रॉफ्टी या फिर वुचरेरिया मलाई। देख रहे हो नाम कैसा इसका, मलाई, लेकिन ये हमको बीमारी कॉज कर रहा है, और इसका नाम क्या है, वुचरेरिया बैंक्रॉफ्टी। अब ये वेक्टर, ये एक मॉस्किटो की वजह से होता है, ये एक मॉस्किटो के अंदर घूमता है, एक वेक्टर के अंदर घूमता है जिसको हम लोग कहते हैं क्यूलिक्स मॉस्किटो। क्यूलिक्स मॉस्किटो के अंदर ये दोनों के वायरस हमारे बॉडी में घूमते रहते हैं। अब ये करते क्या है, देखो ये इंपैक्ट करते हैं हमारे लिम्फेटिक नर्व, लिम्फेटिक सिस्टम पे, लिम्फेटिक सिस्टम, नाम भूल जाता हूँ कभी कभी। देखो लिम्फेटिक सिस्टम क्या होता है, मान लो this is your blood vessel, ये आपकी ब्लड वेसल है, ठीक है। मैंने आप लोगों को बताया हुआ है बच्चों, जब भी आपकी ब्लड वेसल, जब भी आपकी ब्लड वेसल किसी भी ऑर्गन के अंदर घुसती है, ठीक है, तो कभी भी उसके अंदर से ब्लड बाहर नहीं निकलता। उसके अंदर से बच्चों कुछ ऐसे लिक्विड बाहर निकलता है। यहाँ पे इस लिक्विड को हम लोग इंटरस्टिशियल फ्लूइड बोलते हैं, इंटरस्टिशियल फ्लूइड। देखो कभी भी ब्लड आपके ब्लड वेसल से बाहर नहीं निकलता, because we have the close circulatory system ना, तो हमेशा यहाँ पे कुछ इंटरस्टिशियल फ्लूइड बाहर निकलता है। ये फ्लूइड ऐसे, और ये बाहर निकलने के बाद बच्चों यहाँ पे अंदर भी चला जाता है, समझ रहे हो। तो पहले बाहर निकलता है फिर अंदर चले जाता है। जब ये बाहर निकलता है तो ये यहाँ पे एक दूसरे दूसरे नर्व के अंदर घुसता है, जिसे हम लोग कहते हैं लिम्फ। इसे हम लोग क्या बोलते हैं, लिम्फ। क्लियर है? ये आपके लिम्फ के अंदर घुसता है ये इंटरस्टिशियल फ्लूइड। लेकिन होता क्या है, अगर वुचरेरिया बैंक्रॉफ्टी आ गया आपके बॉडी के अंदर, जो मैं चाहता नहीं हूं किया है, मैं नहीं चाहता किसी की भी बॉडी के अंदर कुछ भी हो, पर अगर किसी भी पर्सन के अंदर ये हो गया तो वो क्या करेगा, इसकी नीचे वाली ओपनिंग को बंद कर देगा, समझ रहे हो। यहाँ पे इतने सारे हो जाते हैं ना कि ये नीचे वाली ओपनिंग को बंद कर देता है। इससे होगा क्या कि ये जो लिक्विड है ये आपके लिम्फ वाले सिस्टम के अंदर तो आ रहा है पर बाहर नहीं जा पा रहा, अंदर तो आ रहा है पर बाहर नहीं जा पा रहा, जिसकी वजह से ये लिम्फ वाली सिस्टम भरती चली जाएगी और ये आपका एरिया क्या हो जाएगा, सूज जाएगा, समझ रहे हो। सो ऐसे होता है आपका, that is आपका एलिफेंटियासिस। क्लियर है, समझ में आ गया? चलो नेक्स्ट पे चलते फटाफट करते हैं। उसके बाद बच्चों बैक्टीरियल, बैक्टीरियल में बच्चों हमको पढ़ना है सबसे पहले टाइफॉइड, या फिर इसको हम लोग कहते हैं एंट्रिक फीवर। देखो इसी को हम लोग एंट्रिक फीवर बोलते हैं। एंट्रिक फीवर मतलब क्या, कांस्टेंट फीवर। एक कांस्टेंट फीवर है जिसके अंदर ना चेंजेस आ रहे हैं, उसको हम लोग एंट्रिक फीवर बोलते हैं, या फिर इसी को ही हम लोग टाइफॉइड बोलते हैं। किसकी वजह से होता है, एक बैक्टीरिया की वजह से होता है जिसका नाम है सैल्मोनेला टाइफाई, ठीक है। नाम ही देखो, नाम ही टाइफॉइड से थोड़ा थोड़ा लग रहा है ना, तो सैल्मोनेला टाइफाई की वजह से क्या होता है, आपको ये बीमारी होती है। किस तरीके से होता है, गंदा खाना या गंदा पानी पीने की वजह से, सही है। इसके सिम्टम्स क्या है, इसके सिम्टम्स बच्चों आपको सस्टेन्ड फीवर, सस्टेन्ड फीवर मतलब क्या, ऐसा फीवर जो कंटिन्यू रहेगा, जो जल्दी कम नहीं होगा, कंटिन्यूड फीवर को हम लोग कह सकते हैं it is a sustained fever. समझ में आई बात, ठीक है, ओके। वापस मैं आप लोगों को बोल रहा हूं कि मैंने यहाँ पे सारे सिम्टम्स, सारे प्रिकॉशंस नहीं लिखे हुए, उन चीजों का आप रीड करेंगे, जो यूनिक चीजें हैं वही मैं आप लोगों को बता रहा हूं। So it is a sustained fever मतलब कंटिन्यू फीवर होता है। और इंटेस्टाइनल परफोरेशन, इतना ज्यादा बच्चों ये बैक्टीरिया की कॉन्सेंट्रेशन बढ़ जाती है कि कभी-कभी किसी किसी पर्सन के बॉडी में जो उसका इंटेस्टाइन होता है ना, इंटेस्टाइन, उसके अंदर छेद देखने, छेद हो जाता है, समझ रहे हो, जिसको हम लोग परफोरेशन बोलते हैं। तो इंटेस्टाइन में छेद होने के, छेद भी हो सकता है इस कंडीशन में। इसको टेस्ट कैसे किया जाए, इसको टेस्ट करने के लिए एक टेस्ट बहुत ही ज्यादा फेमस है जिसे हम लोग कहते हैं वाइडल टेस्ट, ठीक है। अगर आपको टाइफाइड है, अगर आप वाइडल टेस्ट करवाओगे, अगर आपको लग रहा है कि आपको टाइफाइड है, आप वाइडल टेस्ट करा सकते हो, वहां से पता चल जाए कि आपकी बॉडी में ये सैल्मोनेला टाइफाइड नाम का बैक्टीरिया है या नहीं है। समझ में आई बात? चलो आगे बढ़ते हैं।
उसके बाद नेक्स्ट है बच्चों निमोनिया। निमोनिया की बात करें तो निमोनिया दो बैक्टीरिया की वजह से होता है। एक है स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिये, देखो नाम से पता चल रहा है स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिये, निमोनिया कॉज करेगा। और एक आपको नाम है हीमोफिलिस इन्फ्लुएंजा, ठीक है। अब देखो इसका नाम है इन्फ्लुएंजा, तो ये इन्फ्लुएंजा कॉज नहीं करता, ये निमोनिया कॉज करता है, ठीक है। तो क्या नाम है इसका, स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिये या फिर हीमोफिलिस इन्फ्लुएंजा। ये दो बैक्टीरिया हैं जो क्या कॉज करते हैं बच्चों, आपको निमोनिया कॉज कर सकते हैं। सही बात है। क्या इंफेक्शन है, कैसे फैलता है ये बच्चों, ड्रॉपलेट इन्फेक्शन के थ्रू फैलता है। अब ड्रॉपलेट इन्फेक्शन क्या होता है मैंने आपको बताया है। अगर आपने छींका, उनके ड्रॉपलेट्स आपके इन्वायरमेंट में फैल जाते हैं। अगर वही इन्वायरमेंट किसी ने सूंघ लिया, किसी ने वापस स्मेल कर लिया, तो वो बैक्टीरिया आपके बॉडी में भी चला जा सकता है, किसी पर्सन के बॉडी में भी जा सकता है, जिसकी वजह से उसे निमोनिया होने के चांसेस होंगे, ठीक है। सिम्टम्स क्या क्या है बच्चों, देखो चिल्स आते हैं, फीवर्स आते हैं, ये तो कॉमन है, ठीक है। अच्छा, alveoli filled with fluid, alveoli पता है आप लोग को, मैंने आप लोग को लंग्स पढ़ाया है, लंग्स ऐसे लंग्स होते हैं, ठीक है। फिर यहां पे ऐसा क्या होता है आपका, sorry these are the lungs, these are the trachea. फिर मैंने आपको पढ़ाया बच्चों, यहाँ पे कुछ ऐसे बैग लाइक ऑर्गन होते हैं जिसके अंदर ऑक्सीजन जमा होता है, ऑक्सीजन समझ रहे, जिसके अंदर क्या जमा होता है, ऑक्सीजन जमा होता है। These are the alveoli. ये क्या है बच्चों, एल्वियोलाई कहलाते हैं। पर इस कंडीशन में, निमोनिया वाले कंडीशन में आपके एल्वियोलाई के अंदर कुछ फ्लूइड भर जाता है। आपके एल्वियोलाई के अंदर क्या भर जाता है बच्चों, कुछ फ्लूइड भर जाता है, जिसकी वजह से आपके बॉडी के अंदर ऑक्सीजन की लेवल कम हो जाती है। ऑक्सीजन क्या हो जाता है आपके बॉडी के अंदर कम हो जाता है, और ऑक्सीजन कम होने की वजह से आपकी जो नेल्स है, समझ रहे हो, आपके जो लिप्स है, नेल्स है, वो ब्लूइश कलर के हो जाते हैं, ब्लू कलर के हो जाते हैं, समझ रहे हो। ये भी मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, ब्लू या फिर ग्रेइश कलर के हो जाते हैं आपके लिप्स और नेल, because of, यहां पे लिख लो, because of deficiency of oxygen, ठीक है। ऑक्सीजन की डेफिशिएंसी की वजह से, मैंने, मुझे पता है थोड़ा सा स्पेलिंग गलत हो गया, पर समझ में आ गया ना आप लोगों को, because of deficiency of oxygen. Time थोड़ा कम है, समझ में आई बात, समझ में आई? चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है बच्चों फंगल इन्फेक्शन। फंगल इन्फेक्शन बहुत अच्छे सुना होगा आप लोगों ने, रिंग वॉर्म का नाम आप लोगों ने सुना होगा, बचपन में आता था ऐड, दांत खाद खुजली है तो भैया बीटेक्स लगाओ, या अजीब अजीब मतलब बहुत सारे आते हैं ना, आप लोग को देखा होगा। तो these are the ring worm. Ring worm से क्या होता है, आपका जो फंगस है ना, फंगस आपके बॉडी में, फंगस फॉर्म्स रिंग, मतलब वो रिंग का एक शेप ले लेता है। जो फंगस है वैसे रिंग का शेप ले लेता है, जिसकी वजह से क्या हो जाता है, वो रिंग कलर का दिखता, रिंग शेप का दिखता है। कौन कौन से फंगस है बच्चों, तीन तीन फंगस है। कौन कौन से हैं, एक है आपका एपिडर्मेटोफाइटन, ठीक है, एपिडर्मेटोफाइटन, एक है आपका बच्चों ट्राइकोफाइटन, और एक है आपका बच्चों माइक्रोस्पोरम। ये तीन है जिनकी वजह से आपको रिंग वॉर्म देखने के लिए मिल सकता है। और किसमें हो सकती है ज्यादा चांसेस है, अगर आप लोग हीट कंडीशन में रहते हो, अगर आप थोड़े से गर्म रहते हो, अगर आपकी बॉडी थोड़ी मॉइस्चर रहती है, बहुत ज्यादा पानी पानी लगता है आपकी बॉडी में, तो आपको फंगल इन्फेक्शन यानी कि रिंग वॉर्म होने के चांसेस ज्यादा होंगे, ठीक है।
चलेगा, इतना समझ लोगे? चलो आ जाओ। देखो छोटी छोटी प्यारी प्यारी बीमारियां हैं, ये ऐसी बीमारियां हैं जिनके बारे में आप लोग बचपन से सुनते आ रहे हो, तो इसके बारे में ज्यादा कुछ बता के मतलब नहीं ना, समझ रहे हो? तो आप लोगों को सब पता ही होगा। नेक्स्ट आ जाओ बच्चों, नेक्स्ट है वायरल। वायरल शुरू कर रहे हैं हम लोग। देखो वायरल, वायरस की वजह से जो होती है, सबसे पहला है बच्चों कॉमन कोल्ड। कॉमन कोल्ड वो है जो सर्दी खांसी नॉर्मली जो आप लोगों को होती रहती है, ठीक है। अब ये जो बीमारियां हैं, ये जो वायरस है बच्चों, इसे हम लोग जनरली बोलते हैं राइनो वायरस। ये क्या है? राइनो वायरस। अब आप लोग को दो साल पहले याद ही होगा कि एक राइनो एक राइनो वायरस का ही एक टाइप था कोरोना वायरस, ठीक है। Corona virus is a type of a rhino virus. Rhino virus की एक बहुत बड़ी फैमिली है जिसके अंदर कोरोना वायरस भी आता है। उसने पूरी दुनिया में तहलका मचा दिया था, सही है। पूरी दुनिया बंद हो गई थी, पूरी दुनिया शट डाउन हो गई थी, सब लोग अपने घरों में बैठे हुए थे, आप लोग ऑनलाइन लेक्चर्स ले रहे थे, ऑनलाइन एग्जाम दे रहे थे, समझ रहे हो। तो एक छोटे से वायरस ने कितना बड़ा तहलका मचा दिया, जो इस राइनो वायरस की कैटेगरी में आता है, जो कि कॉमन कोल्ड है, समझ रहे हो। रोजमर्रा का जो नॉर्मल लोगों को सर्दी खांसी होती है, उसने पूरी दुनिया को हिला के रख दिया। सो राइनो वायरस का ही एक एग्जाम्पल है बच्चों कोरोना वायरस, लिख सकते हो आप लोग, दिया हुआ है आप लोगों के बुक में, सही है। So corona virus is a type of a rhino virus जो आपके बुक में दिया हुआ ऑलरेडी, ठीक है। उसके बाद it infect the upper respiratory tract, ठीक है। ये क्या करता है, किसको इन्फेक्ट करता है? जो आपके अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है, मतलब आपके लंग्स हो गए, लंग्स सॉरी आपके ट्रैकिया हो गए, ठीक है, आपके लैरिंग्स हो गए, इन सारे एरिया को इन्फेक्ट करता है कौन? आपका राइनो वायरस। क्लियर है? कितने दिन तक इन्फेक्शन रह सकता है? इन्फेक्शन तीन से सात दिन दिनों तक रह सकता है, समझ में आई बात, ठीक है। इनके सिम्टम्स क्या है? सिम्टम्स आप लोगों को पता है, रनी नोज, आप लोगों का नाक बह सकता है, ठीक है, कफ आप लोगों को देखने के मिल सकता है, और आपकी आंखें रेड हो सकती है। तो सिंपल सिंपल सी चीजें, सही है। सो आई होप आप लोग को जितनी चीजें मैंने अभी तक पढ़ाई है, कितना हो गया देखो, वापस आ जाओ अपने चार्ट पे, कितनी चीजें हो गई, इतनी चीजें हो गई हैं। कहाँ गया ये चार्ट, नहीं है ये वाला, ठीक है। तो क्या क्या हो गया, मलेरिया के बारे में हम लोग ने पढ़ लिया, एमीबियासिस पढ़ लिया हम लोग ने, ठीक है, एस्कैरियासिस पढ़ लिया, एलिफेंटियासिस पढ़ लिया, टाइफॉइड पढ़ लिया, आपका निमोनिया पढ़ लिया, रिंग वॉर्म पढ़ लिया और कॉमन कोल्ड पढ़ लिया। दो चीजें पढ़ी बच्ची है बच्चों, एक आपका एड्स और एक आपका कैंसर। ये दो चीजें हम लोग खत्म करेंगे लास्ट वाले अगले वाले लेक्चर में, ठीक है। वो जो अपना ओपनियोइड्स वाला टॉपिक है उसे हम लोग रिवीजन लेक्चर में कवर करने वाले हैं, सही है। तो अभी हम लोग सिर्फ एड्स और कैंसर करके लेसन को खत्म करेंगे, ठीक है। जो रिवीजन लेक्चर है उस पर मिलना आप लोग, मैं वहां पे आप लोग को ओपनियोइड्स अच्छे से पढ़ाने वाला हूँ, सही है। सो आई होप आप लोग को इस लेक्चर इस लेक्चर में सारी चीजें समझ में आई होंगी, ठीक है। I know थोड़ा सा लेक्चर बड़ा है, मेरे लेक्चर बड़े बन ही जाते, देखो मैं लिख कर लाया तो भी बड़े बन गए। तो आई होप आप लोग को चीजें समझ में आई होंगी, ठीक है। ओके, अगर आप लोग कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, या फिर मेरे Instagram पे मुझे मैसेज कर सकते हैं, वहां पे मैं आप लोग के डाउट सॉल्व कर दूंगा, सही है। अगर आप लोग को वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर से कर देंगे, बिना लाइक किए कोई भी नहीं जाएगा, सही है। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर से करेंगे और अपने दोस्तों तक भी इस वीडियो को शेयर करेंगे ताकि और लोगों तक हमारी ये जो नॉलेज है, हमारी ये जो इन्फॉर्मेशन है वो पहुंच पाए और लोगों का जो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड है, जो डर है बायोलॉजी का, वो कम हो पाए। सही बात है, ठीक है। सो आ, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, कीप स्टडिंग।